हेलो भाइयों, कैसे हैं आप लोग। आज फिर हम एक नई video लेकर आ गए हैं जिसमें आज आपको बताएंगे dishwasher के बारे में। ये आप देख रहे हैं Electrolux का dishwasher है। इस dishwasher का काम है जो बर्तन वगैरह होते हैं रेस्टोरेंट में या फिर घर में हमारे किचन में, उनको वॉश करने का काम होता है। तो ये रेस्टोरेंट में है और मैं आज आपको इसके बारे में बताऊंगा। इसमें बहुत ज़्यादा साउंड हो रहा है और पानी जो है इसका अच्छे से ड्रेन नहीं हो रहा, पानी भी ड्रेन नहीं हो रहा और बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। ये जो प्रॉब्लम है वो कॉमन प्रॉब्लम है, ज़्यादातर dishwasher में आती है। अगर आपके घर पे भी इस तरह का dishwasher है तो आप खुद से भी ये जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं। video पूरी देखिएगा जिससे आपको समझ में आएगा। इस तरह की प्रॉब्लम आए तो आप सॉल्व कर सकें। अगर आप पहली बार हमारी video देख रहे हैं तो हमारे channel को Subscribe kijiye. हमारे channel पे आपको होम अप्लायंस और रेस्टोरेंट किचन से जो जुड़े हुए हर एक मशीन की video मिलेगी। video पूरी देखिएगा, मैं कोशिश करूंगा स्टेप बाय स्टेप बताने की, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आए और इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपके सामने आए तो आप अच्छे से सॉल्व कर सकें।
तो ऑन करते हैं अब dishwasher को। Dishwasher को ऑन करते हैं, मैं अभी आपको साउंड सुनाता हूँ इसका। अगर आपके dishwasher में भी इस तरह की आवाज़ आए तो तुरंत dishwasher को बंद कर दें और इस तरह से जैसे मैं आपको बताऊंगा चेक करें, या फिर आप सर्विस सेंटर पे कॉल कर सकते हैं, मेंटेनेंस टीम को बुला सकते हैं। तो चलो मैं बताता हूँ। हमने देखिए ड्रेन कर दिया है, पानी ड्रेन हो रहा है, काफ़ी देर से ड्रेन हो रहा है, बहुत पानी बहुत स्लो स्लो जा रहा है। और ये आप देख रहे हैं मेरे हाथ में ये फ़िल्टर है इसका, ये कचरा वगैरह अंदर जाने नहीं देता है। इसको ऊपर लगा रहना चाहिए, अगर कचरा अंदर जाएगा तो ड्रेन को भी बंद कर देगा और पंप के अंदर भी चले जाएगा।
फिर आगे हमें क्या करना होगा कि dishwasher को आप फ्लोर पे इस तरह से उसको सुला दें, क्योंकि इसका जो पंप है और जो ड्रेन है वो नीचे की तरफ है। और किसी किसी में क्या होता है कि बैक साइड में होता है। अगर बैक साइड में है तो आप बैक साइड का कवर खोल लें, और अगर नीचे की तरफ है तो इस तरह का कवर हो, आप कवर को खोल लें। तो हम कवर को खोलेंगे और चेक करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इसको खोलना है। तो पहले हम कवर को खोल लेते हैं, फिर उसके बाद चेक करेंगे पंप के आसपास का एरिया। तो हमारा कवर खुल चुका है, आप देखिए कवर खोल लिया है हमने। और ये सामने की तरफ आप देख रहे हैं, ये हमारा सोलोनाइड वाल्व है। सोलोनाइड का ये काम होता है कि जो पानी है, पानी का पाइप आपको मालूम है पीछे से जो टैप होता लगा उससे डायरेक्ट आता है, बट ये जो सोलोनाइड वाल्व है ये इसको पानी को स्टॉप करके यहाँ पे रखता है। जब इसको ज़रूरत होती है dishwasher को तभी ये ऑन होता है और इसके अंदर पानी चला जाता है। तो इसका ये काम हो गया। अभी ये हमारा आप देख रहे हैं ये हमारा ड्रेन है। तो अभी हम इस ड्रेन को खोलेंगे। इस तरह का ढक्कन आपके हर एक dishwasher में आता है नीचे की तरफ, क्योंकि जो ब्लॉकिंग होती है वो सब इधर आके फंस जाती है। ये देखिए आप देख रहे हैं ये ब्लॉक है, ये सारा कचरा इकट्ठा आ गया है, सारा इकट्ठा हो जाता है इधर आके और पंप में भी चला जाता है। कुछ चीज़, कुछ कचड़े जो होते हैं पंप में चलाते हैं, पंप के थ्रू जाके अंदर चले जाते हैं। इस तरह से रोटेशन होता है पानी। अगर आपका dishwasher ब्लॉक है, पानी ड्रेन नहीं हो रहा, तो आप इस तरह से इस ढक्कन को खोलिएगा और सारा जो कचरा है उसको क्लीन कर दें। और आप देख रहे हैं पाइप को भी क्लीन कर दें साथ साथ, जो उसका हॉस है, जो ड्रेन पाइप है उसको भी क्लीन कर दें और इस ढक्कन के थ्रू सारा जो कचरा बाहर निकाल लें। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा रहेगा जो इसमें नॉइस आ रही है, जो कि आवाज़ इसमें आ रही है, उस आवाज़ को देखने का कि कहाँ से इस तरह की आवाज़ आ रही है। इस तरह आवाज़ करता नहीं है dishwasher. तो ये सारे जो ट्यूब ज्वाइंट लगे पड़े हैं, ये आप देख रहे हैं ब्लैक ट्यूब, पहले इनको खोलेंगे और फिर हम चेक करेंगे पंप को। कोशिश करेंगे कि पंप को बाहर निकाल लें। पंप को निकालना इतना इजी नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइट एरिया है, स्पेस नहीं है ज़्यादा काम करने के लिए। तो देखते हैं, इसको ट्राई करते हैं। पहले तो हम ये जो ट्यूब इसके जॉइंट लगे हैं, पहले उन सारे क्लिप को खोल के उन जॉइंटों को निकालना है। तो देखिए थोड़ा सा पंप हमने पीछे की तरफ कर दिया है, निकल नहीं रहा बाहर की तरफ। तो ऊपर से जो हमारा ट्यूब था इन और आउट जो हमारे पंप की हैं, वो दोनों हमने ट्यूब निकाल दिए हैं। और हमें इसके अंदर कुछ दिखाई दे रहा है जो हमारी इनलाइन है पंप की। आप देखिए हेड पे इसके कुछ अंदर दिखाई दे रहा है थोड़ा सा, ये ये देखिए इसके अंदर ये स्पून निकली है, ये चम्मच इसके अंदर इन लोगों ने डाल दी है। अब ऐसे कैसे इसके अंदर चम्मच आ गई? ये ड्रेन करने के टाइम में क्या होगा, इन लोगों ने क्लीनिंग करने के टाइम में जो है फ़िल्टर हटा दिया होगा और वो पानी के थ्रू क्या है डायरेक्ट इधर आ गई है। तो हम चेक कर लेते हैं कि हमारा जो हेड है पंप का, उसके जो ब्लेड हैं वो ठीक है नहीं। अगर कोई भी ब्लेड टूट जाएगा तो पानी सही से नहीं खींचेगा और ना ही ऊपर के लिए थ्रो करेगा। तो ब्लेड तो हमारे सारे ठीक हैं, नहीं है क्योंकि चलाया नहीं है, बंद कर दिया है। मैंने आपको टेस्टिंग के लिए दिखाया था, इससे पहले ये लोग के सामने कंप्लेंट आई थी तो इन लोगों ने चेक करके बंद कर दिया था। आवाज़ कर रहा है रेस्टोरेंट में, तो इस तरह से उन्होंने देख के बंद कर दिया था, चलाया नहीं है, इस वजह से ये बच गया, नहीं तो इसके जो सारे ब्लेड टूट जाते। अगर आपके भी dishwasher में इस तरह की प्रॉब्लम आए तो चलाएँ नहीं, बंद कर दें। कुछ भी हो सकता है क्योंकि उसके थ्रू, पाइप के थ्रू आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। गिलास वगैरह टूट जाते हैं, जो हमारा कांच के गिलास होते हैं वो टूट जाते हैं dishwasher में कभी-कभी। तो बहुत सारा जो गिलास मैंने जो उसके टुकड़े होते हैं कांच के, वो मैंने तो ड्रेन में से निकाले हैं। इस तरह की प्रॉब्लम आती है।
मैंने शुरू में आपको बताया था कि ड्रेन पे जो फ़िल्टर लगा है वो ना क्लीन करने के टाइम में भी पहले आप ड्रेन का सिर्फ ऊपर से पाइप खींचें, जो पाइप लगा होता है, बाकी जो जाली लगी पड़ी है वो ना हटाएं। वो जाली है क्या है, इन लोगों ने क्लीनिंग के टाइम पे जाली हटा दी होगी, तो पानी ड्रेन के टाइम जैसे ही ड्रेन हुआ होगा वैसे ही वो जो छोटी जो चम्मच थी उसके साथ आ गई। तो इसलिए अगर कभी भी आपको ड्रेन करना है तो पहले क्या करें, जो पाइप लगा होता है बीच में जो पाइप खड़ा होता है उसको आप ऊपर की तरफ खींच लें और फ़िल्टर जो लगा है प्लास्टिक का, जो हमारी जाली लगी है उसको वैसे ही रहने दें। हमने अब Dishwasher को ऑन कर दिया है और अभी आप देख रहे हैं डिस्प्ले पे फील आ रहा है लिख के, तो ये अभी फील अप हो रहा है, यानी कि पानी इसके अंदर फील हो रहा है। जब तक पानी अपने लेवल तक नहीं पहुंचेगा Dishwasher ऑन नहीं होगा। इसके अंदर सेंसर लगे हुए हैं, जैसे ही लेवल पूरा हो जाएगा फिर उसके बाद हमारा Dishwasher काम करना शुरू कर देगा। पानी का लेवल पूरा हो गया है और हमारा Dishwasher ऑन हो गया है और अभी चल रहा है। अगर आपको नॉइस इतनी ज़्यादा सुनाई नहीं दे रही, क्योंकि पहले जो नॉइस थी वो एक अलग ही थी, बाकी ये नॉइस जो है ये तो नॉर्मल होती है इतनी। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और हेल्पफुल भी लगी होगी। अगर वीडियो हमारी हेल्पफुल लगी हो आपको तो एक ही रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करें। बस ऐसे ही आप सपोर्ट करते रहें और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए फाइल के साथ। चैनल पर बने रहिए, चैनल Subscribe कीजिए और वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, जाते हुए बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।